चालू रबी सीजन में गेहूं की बुआई में पच्चीस फीसदी बढ़ोतरी देखी जा रही है। बुआई में इतनी बढ़ोतरी के बावजूद गेहूं के दाम घट नहीं रहे। उल्टे इस साल गेहूं के थोक भाव उत्पादन घटने की वजह से करीब बाईस फीसदी चढ़ चुके हैं। इस दौरान आटा भी बीस फीसदी से ज्यादा महंगा हुआ है। दरअसल इस साल गेहूं के उत्पादन में महज ढाई फीसद की कमी दर्ज की गई। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक पिछले रबी सीजन यानी वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस के दौरान दस करोड़ अड़सठ लाख टन गेहूं पैदा हुआ, जो वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस के उत्पादन में दस करोड़ पिचानवे लाख टन से महज ढाई फीसदी ही कम है। गेहूं उत्पादन घटने से गेहूं की सरकारी खरीद वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में चौदह साल के निचले स्तर पर एक सौ सतासी लाख बानवे हजार टन पर रह गई, जबकि वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में गेहूं की सरकारी खरीद चार सौ चौंतीस लाख चौवालीस हजार टन थी। उधर गेहूं के दाम अच्छे मिलने की संभावना में किसान गेहूं की अधिक बुआई पर जोर दे रहे हैं। केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण विभाग के आंकड़ों के अनुसार नौ दिसंबर को समाप्त सप्ताह तक देश में गेहूं की बुआई दो सौ पचपन लाख छिहत्तर हजार हेक्टेयर में हो चुकी है, जो कि पिछली समान अवधि में दो सौ तीन लाख इक्यानवे हजार हेक्टेयर में हुई थी। दरअसल गेहूं की बुआई से पच्चीस फीसदी इस बार अधिक बुआई की गई है। गेहूं की बुआई बीस अक्टूबर के बाद से शुरू हुई है और इस साल गेहूं का उत्पादन घटने से फिलहाल गेहूं के दाम बढ़े हैं, लेकिन बुआई बढ़ने के बावजूद भी गेहूं के दामों में कोई भी मंदी आती दिखाई नहीं दी है। उपभोक्ता मामलों के मंत्रालयों के मुताबिक इस साल देश भर में खुदरा बाजार में गेहूं की औसत कीमत अट्ठाईस रुपये आठ पैसे बढ़कर बत, से बढ़कर बत्तीस रुपये उन्नीस पैसे प्रति किलो, तो आटे की कीमत तीस रुपये अठानवे पैसे से बढ़कर सैंतीस रुपये चौबीस पैसे प्रति किलो हो चुकी है। इस तरह गेहूं की औसत खुदरा कीमत चौदह दशमलव छह तीन फीसदी और आटे की कीमत बीस दशमलव दो जीरो फीसदी बढ़ चुकी है। सरकारी आंकड़ों के मुताबिक गेहूं के औसत थोक भाव जनवरी के मुकाबले नवंबर में बाईस फीसदी बढ़कर दो हज़ार सात सौ इक्कीस रुपये प्रति क्विंटल पर जा पहुंचे हैं। जनवरी में गेहूं की थोक कीमत बाईस सौ अट्ठाईस रुपये प्रति क्विंटल थी और अक्टूबर में थोक भाव पच्चीस सौ इकहत्तर रुपये प्रति क्विंटल। गेहूं की बुआई शुरू होने के बाद से भी इसके थोक भाव करीब डेढ़ सौ रुपये प्रति क्विंटल बढ़े हैं। आपको बता दें कि उम्मीद की जा रही है कि आगे भी गेहूं के दाम में फिलहाल तेजी बनी रह सकती है। कारोबारियों का कहना है कि इन दिनों गेहूं के भाव साढ़े छब्बीस सौ से सत्ताईस सौ रुपये के बीच चल रहे हैं। पिछले साल से गेहूं पाँच सौ रुपये महंगा है। आमतौर पर बुआई काफ़ी ज़्यादा बढ़ने पर किसी भी कमोडिटी के दाम तेजी से घटने लगते हैं, लेकिन गेहूं के मामले में अभी तक ऐसा नहीं हुआ है, क्योंकि इसका उत्पादन घटने के साथ ही सरकारी भंडार में इसका स्टॉक लगातार कम हुआ है और इसकी मांग मजबूत बनी हुई है। गेहूं की नई फसल आने में दरअसल अभी चार से पाँच महीने बाकी हैं।
उधर रूस और यूक्रेन में तनाव के कारण अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में गेहूं महंगा होने से घरेलू बाजारों में भी इसकी कीमतों में तेजी को सपोर्ट मिला है। हालांकि गेहूं के दाम तेजी से बढ़ने पर सरकार ने इसके निर्यात पर अंकुश लगा दिया था। वहीं अभी माना यह जा रहा है कि बुआई पच्चीस फीसदी बढ़ने के बावजूद गेहूं की कीमतों में बड़ी गिरावट नहीं दिखाई दे रही। बुआई बढ़ने के दौरान भी भाव डेढ़ सौ से दो सौ रुपये प्रति क्विंटल तक फिलहाल बढ़ चुके हैं। ऐसे में कारोबारियों के मुताबिक आगे भी गेहूं की कीमतों में बड़ी गिरावट अभी फिलहाल नहीं है, लेकिन आगे चलकर बड़ी गिरावट बन सकती है अगर सरकार अपने भंडार गृह में से खुले बाजार में बिक्री के लिए गेहूं उतारे। जानकारों का कहना है कि सरकार द्वारा खुले बाजार में गेहूं की बिक्री करने की चर्चा से ही बीते कुछ दिनों से बाजार में देखने को मिल रही है, जिससे उम्मीद की जा सकती है कि गेहूं में आ रही तेजी थम सकती है और इसके दाम तीस से चालीस रुपए प्रति क्विंटल तक नरम पड़ सकते हैं। अगर सरकार खुले बाजार में गेहूं की बिक्री करती है तो भाव सौ से डेढ़ सौ रुपये प्रति क्विंटल तक घट सकते हैं, अन्यथा फिलहाल गेहूं सस्ता होने की कहीं से कोई उम्मीद नहीं है। माना यह जा रहा है कि सरकार के खुले बाजार में गेहूं की बिक्री करने पर ही गेहूं के दामों में कुछ रुकावट आ सकती है, अदरवाइज दामों में ये इसी तरीके की तेजी फिलहाल आने वाले समय के लिए बनी रह सकती है। Bureau report, Market Times T V.